पंजाब के पटियाला जिले में रविवार को लोगों के एक समुहू ने हमला कर एक पुलिस वाले का हाथ काट डाला वहीं दो अन पुलिस वालों को खायल कर दिया इसके बाद पुलिस ने साथ लोगों को गिरपतार कर लिया है नॉर्मल डिड़े ही डूटी हुंदी है जिनू पब्लिक नू मौन्टर कर दे राश्ना हो जै जिडा इस कटके उठे कोई सबाग छे वैज दे करीव एकड़ आपकल देवेच जिडे नियांग संग स्वार्ती उन्हाने मंडी बोर्ड आले ऑफ्षल किसे ने मलाजमी ने रोक किया भी तो अटेपोले पास है तो उन्हों ही बंदे जा रहे हैं भी इस शोशल डिस्टेंसिंग दा लगया भी एस करके तुसी पास कता हूं इन्ना केंदे हैं उन्हाने बैरीकेट दूर्तों गटीनंगा आक भी एत उसे की कारने तो उत्तर के उन्हाने हमला करता जीदे चे ऐसे चोशल शादर पठाला उधे यह कूनी ते बजजी है एक होर मलाजमी दे बाजू ते बजजी है एक सड़े एससे ही है जड़े उन्हाना दी हाथ कट आ गया मतलब वक्त हो गया उधे तो उन्हान मारी पुलिस ने बताया कि चार-पांच निहंगों का एक समू एक वाहन में यात्रा कर रहा था और मंडी बोट के अधिकारियों ने सुबह करीब सबाद 6 बजे एक सब्की बजार के पास उन्हें रुकने के लिए कहा लेकिन वो रुके नहीं और बैरी गेट को तोड़ते हुए निकल गए अगर उनके खराफ ऐसे टैक होने लगे तो ये तो बहुत ही गलत बात है और मैंने डीजीपी पिंजाब को जे मैसे बेजा है कि इसमें मुल्जिम है वो तो पजानी हुए है दो दिन के अंदर अंदर इसमें चार्शीटर फाइल हो जानी चाहिए और कोट साथ कल फ्री हैं और इस दिन में दस दिन के अंदर अंदर इसका ट्रैल जे कम्प्लीट होना चाहिए और 307 ये टेंप्टिव मॉर्डर है और ये हाथ कटा है और इसमें उमर कैज की सजा बनती है दस दिन के अंदर अंदर ट्रैल खतम करके उमर कैज की सजा मुल्जिमों को देनी चाहिए त देवी ए सिद्धू ने कहा साथ भगोडे निहंगो को गाउं बलवेरा के गुरुद्वारे से गिरपतार कल लिया गया है। इनमें से एक पुलिस फाइरिंग में घायल भी हो गया जिसे पुलिस ने अस्पताल में भरती करा दिया है। यह ओप्रेशन आईजी पटियाला जतिंदर सिंग ओलख की देखरेक में हुआ। दिनकर गुपता ने कहा कि आज सुभा एक दुर्भा के पूर घटना में निहंगो के एक सम्हू ने पटियाला की सब्जी मंडी में कुछ पुलिस कर्मियों और मंडी वोट के अधिकारियों को घायल कर दिया है। पंजाब पुलिस के कॉंस्टेबर हरजी सिंग का हाग काट दिया गया। उन्हें पीजी आई अस्पताल में भरती कराया गया है।